Wrong turn movie की इस सीरीज में हम देखने वाले कि कैसे एक फादर अपने बेटे को बचाने के लिए सारी खतरनाक मुसीबतों का सामना करता है एंड वो कैनिबल्स का फूड भी बनने वाला था, बट क्या वो उससे पहले अपनी बेटी को एंड खुद को बचा पाता है, ये जानने के लिए पूरी वीडियो को देखें and do subscribe the channel. Movie के स्टार्टिंग सीन में स्कॉट नाम के एक आदमी को दिखाया जाता है जो अपनी बेटी जेन को ढूंढ रहा था। एज छह हफ्ते पहले जेन और उसके पांच दोस्त अपालचन माउंटेन में हाइकिंग के लिए आए थे एंड वो वहाँ पर खो गए थे। सो that's why Scott उसे माउंटेन के पास वर्जीनिया टाउन में ढूंढने के लिए आया था। अब यहाँ आके स्कॉट टाउन के पुलिस चीफ को कंप्लेन करता है, बट चीफ इस बात को सीरियसली नहीं लेता। वो उस होटल ओनर से बात करता है जिसके होटल में जेन और उसके पांच दोस्त ठहरे थे, बट फिर भी उसे अपनी बेटी के बारे में कुछ ठीक से पता नहीं चलता। अब वो पास में ही एक बार में जाता है जहाँ नेट नाम का एक आदमी उसे बताता है कि वो सारे लोग बहुत ही अकड़ू थे एंड वो जहाँ भी हाइकिंग के लिए गए हैं वहाँ से कोई वापस नहीं आता, एज वहाँ का एनवायरनमेंट ठीक नहीं है। स्कॉट अब डिसाइड करता है कि वो भी माउंटेन में जाएगा जेन को ढूंढने। अब स्टोरी छह हफ्ते पहले चली जाती है जहां Jane, Darius, Adam, Mia, Louis and Gary नाम के छह दोस्त वर्जीनिया टाउन के अपालचन माउंटेन में हाइकिंग के लिए आए थे। ये लोग होटल में चेक इन करते हैं एंड इस होटल की ओनर जेन को सावधान करती है सिर्फ हाइकिंग वे में हाइकिंग करने के लिए, एज जंगल की एनवायरनमेंट कभी कभी डेंजरस हो जाती है। Then ये लोग बार में ड्रिंक करने जाते हैं एंड नेट उन्हें टूर गाइडिंग सर्विस ऑफर करता है, बट ये सब उससे बहुत ही रूड बिहेव करते हैं। दूसरी तरफ इनकी कार को एक आदमी चेक कर रहा था, सो एडम उसके ऊपर गुस्सा होकर उससे गाली देने लगता है एंड उस पर एक एम्प्टी बॉटल भी फेंक देता है। उस रात जेन अपने फादर को कॉल करके अपने लोकेशन की सारी डिटेल बता देती है, जिस वजह से उसके डैड यहाँ आ पाए थे उसे ढूंढने। नेक्स्ट मॉर्निंग जॉगिंग करते वक्त जेन दो लोकल पर्सन से मिलती है, एक है Edith and Ruthie. Edith handmade wristband बना के उसे सेल कर रही थी। जेन उससे एक बैंड खरीद लेती है। अब फाइनली वो सारे दोस्त हाइकिंग के लिए जाते हैं एंड नेचर को एंजॉय करते हैं। अब डैरियस कहते हैं कि जंगल में ही एक सिविल वॉर टाइम का मॉन्यूमेंट है एंड उन्हें वो प्लेस विजिट करना चाहिए। बाकी सब मान जाते हैं, बट जेन को ये ठीक नहीं लगता एज वो हाइकिंग ट्रेल से भटकना नहीं चाहती थी, बट अपने बॉयफ्रेंड डारियस के प्रेशर देने से वो मान जाती है। अब उस मॉन्यूमेंट को ढूंढते हुए वो लोग एक गलत टर्न ले लेते हैं। अब ये लोग आगे बढ़ रहे थे कि तभी एक वुड लॉग पहाड़ से ऊपर फुल स्पीड में उनकी तरफ आता है। सभी लोग इस लॉग को देखकर भागने लगते हैं, पर जल्दी भागने की वजह से वो लोग गिर जाते हैं एंड वो वुडलॉक आकर लुइस के बॉयफ्रेंड गैरी को क्रश कर देता है, जिस वजह से उसकी मौत हो जाती है। लुइस गैरी के ऐसे हालत को देखकर बहुत दुखी हो जाता है एंड वो डैरियस को गैरी का मौत का जिम्मेदार ठहराता है। अब सभी लोग बहुत शॉक हो गए थे एंड वापस ट्रेल की तरफ जाकर हेल्प लाने का डिसाइड करते हैं। अब पूरा दिन ढूंढने के बाद भी उन्हें ट्रेल नहीं मिलती, एज अब वो इस जंगल में भटक चुके थे। दिन रात होती है एंड बारिश भी होने लगती है, जिस वजह से वो लोग जंगल में ही टेंट लगाकर कैंपिंग करने लगते हैं। अब आधी रात को बिजली कड़कने की वजह से जेन की नींद टूट जाती है एंड वो किसी का साया देखती है टेंट के पास। अब सुबह होते ही उन्हें पता चलता है कि वो लोग ग्रेवयार्ड में सो रहे थे। वहाँ पर एक डिक्लेरेशन बोर्ड भी था जिसकी डेट थी नवंबर चौबीस अठारह सौ उनसठ।
इस बोर्ड में किसी फाउंडेशन नाम की कल्ट के बारे में लिखा था। ये बात उस टाइम की है जब अमेरिका के नॉर्थ एंड साउथ स्टेट में वॉर होने वाला था। सो वॉर से बचने के लिए कुछ फैमिलीज यहाँ जंगल में आकर रहने लगते हैं। Then उन्हें पता चलता है कि उनका मोबाइल फोन एंड मिया गायब हो चुके थे। एडम टेंशन में अपनी गर्लफ्रेंड मिया को ढूंढने जाता है एंड जहाँ उसे रूथी दिखाई देती है। रूथी उसे देख के भागने लगती है एज एडम भी उसके पीछे भाग रहा था, बट भागते उसका पैर एक ट्रैप में फंस जाता है जिस वजह से वो एक ट्रैप होल में गिर जाता है। बट वो एडम की हेल्प नहीं कर पाते एज वो होल बहुत ही डीप था। जिन अब उन्हें कहती है कि कोई उनका पीछा कर रहा है, सो इसीलिए उन्हें जल्द ही बाहर निकल के हेल्प लानी चाहिए। जिन, डेरिस एंड लुइस आगे बढ़ते हैं एंड उन्हें एक लोनली शेल्टर दिखाई देता है जहां कई सारे हाइकर्स के ड्रेस, फोन एंड बाकी हाइकिंग इक्विपमेंट रखी हुई थी। नेक्स्ट सीन में दो मास्क पहने हुए लोगों को दिखाया जाता है जो कि एडम को उठाकर ले जा रहे थे। अब जेन एंड उसके बाकी दोस्त शेल्टर में पड़े हथियार को लेकर मास्क मैन के ऊपर हमला करने जाते हैं। ये मास्क पहने वाले लोग बहुत ही अजीब थे एंड एक अननोन लैंग्वेज में बातें कर रहे थे जो कि जेन एंड बाकी सब समझ नहीं पा रहे थे। अब इसी बीच एडम को होश आ जाता है एंड वो घबराहट में वहाँ पर पड़े एक वुडलॉक से एक मास्क पहने आदमी के ऊपर हमला कर देता है। वो उसके सर को फोड़कर उसे मार देता है। सो इस सिचुएशन में दूसरा मास्क मैन वहाँ से भाग जाता है। तभी मिया वहाँ पर आती है। वो कहती है कि वो पास ही में नेचर्स कॉल के लिए गई थी। तभी उन्हें दो मास्क पहने हुए लोग दिखाई देते हैं जिस वजह से वो छुप गई थी। अब ये लोग वापस ट्रेल को ढूंढने लगते हैं बट मास्क पहने हुए कुछ लोग इन्हें एक एक करके पकड़ने लगते हैं। उन्होंने जंगल के अंदर कई सारे ट्रैप बिछाए हुए थे जिनमें से एक में मिया गिर जाती है। उस ट्रैप के अंदर नुकीले स्पाइक्स थे जिस वजह से वो धीरे धीरे मरने वाली थी। बट एडम उसे ऐसी हालत में देखकर उसकी हेल्प करने के बजाय वहां से भाग जाता है। बट फाइनली मास्क पहने हुए लोग उन सबको पकड़ लेते हैं। नेक्स्ट सीन में हम जेन को एक होल में देखते हैं जहां एडिथ उसे फूड एंड वाटर देती है। अब उन सारे लोगों को एक सीक्रेट विलेज के अंदर ले जाया जाता है। ये विलेज फाउंडेशन कल्ट का विलेज था जो कि अठारह सौ उनसठ से इस जंगल में रह रही है। वो लोग बाहर की दुनिया से पूरा अलग होकर यहाँ पर रह रहे हैं एंड बाहर से अगर कोई गलती से उनके विलेज में आ जाए तो उन्हें मार देते हैं। अब ये विलेज ही उनके लिए पूरी दुनिया जैसी थी एंड इसी विलेज में एक कोर्ट था जहाँ पर जेन एंड उसके दोस्तों का ट्रायल होने वाला था। विलेज का हेड होता है वेनेवल जो कि इन सब का सजा तय करने वाला था। वो इन पर मास्क पहनने वाले उस आदमी जिसका नाम होता है सैमुअल उसके मर्डर का आरोप लगाता है। अब यहाँ एक आदमी जिसका नाम होता है हॉब्स, वो ये कहता है कि वो उन लोगों को टाउन से फॉलो कर रहा है एंड वो एडम की ओर इशारा करके कहता है कि ये बहुत ही बुरा आदमी है। एज एडम ने उसे गाली दी थी एंड उसके ऊपर बॉटल भी फेंकी थी एंड हॉब्स वही आदमी था जो उस रात उनके कार के पास खड़ा हुआ था। अब सैमुअल का भाई मॉर्गन जो कि दूसरा मास्क पहना हुआ आदमी था, वो उसके भाई की मौत की डिटेलिंग देते हुए एडम को उसकी मौत का जिम्मेदार ठहराता है। वेनेवल सैमुअल की बॉडी को उनके सामने रख के जेन को क्वेश्चन करता है कि क्या ये सब ठीक है। जेन डर जाती है एंड कहती है कि एडम ने सैमुअल को नहीं मारा है। बट उसके पीछे रूथी खड़ी हुई थी जो बताती है कि एडम ने ही सैमुअल को मारा है एज उसने ये सब होते हुए देखा है।
एडम अब इस सिचुएशन में डर के रूथी को पकड़ के उसे मारने की धमकी देने लगता है एंड उन्हें यहाँ से जाने देने के लिए कहता है, बट रूथी खुद को सेव करके एडम को पकड़वा देती है। वेनेवल एडम को पनिशमेंट के रूप में डेथ सेंटेंस दे देता है एंड बाकी लोगों को डार्कनेस में डालने के लिए कहता है, एज वो उनकी आंखें निकाल के उन्हें जेल में डालने वाला था। अब नेक्स्ट सीन में वेनेवल एडम को उसी तरह मारता है जिस तरह उसने सैमुअल को मारा था। लुइस ये सब देख के भागने की कोशिश करता है, बट फाउंडेशन के लोग उसे पकड़ लेते हैं एंड उसे ब्लाइंड कर देते हैं। जिन अब बचने की कोशिश में वेनेवल को एक ऑफर देती है। जिन कहती है कि वो एंड डारियस यहाँ फाउंडेशन में रहेंगे एंड उनकी मदद करेंगे एंड जिन खुद को वेनेवल को ऑफर कर देती है क्योंकि उसे पता था कि वेनेवल उसकी तरफ अट्रैक्टेड है। अब वेनेवल एक ही कंडीशन में उसकी बात मानता है कि अगर वो भागने की कोशिश करेंगे तो उन्हें मार दिया जाएगा। सो वेनेवल जिन को एज अ वाइफ एक्सेप्ट कर लेता है एंड जिन भी अपनी किस्मत को मान लेती है। Then story present time में आती है जहाँ स्कॉट जिन को ढूंढने हाइकिंग में जाने वाला था। होटल ओनर उसे फाउंडेशन के बारे में बताते हुए ये कहती है कि शायद उसकी बेटी मर चुकी है एंड अगर स्कॉट भी वहाँ जाएगा तो वो भी मर सकता है। नेक्स्ट सीन में नेट और उसके फ्रेंड स्कॉट को पीट के उसे टाउन से भगाने की कोशिश करते हैं। पुलिस चीफ स्कॉट को मार खाते हुए देख भी कुछ नहीं करता एज वो भी इन सब में मिला हुआ था, बट फिर भी स्कॉट जेन को ढूंढे बिना यहाँ से नहीं जाने वाला था। सो होटल ओनर अब अपने नेफ्यू एड एंड उसके फ्रेंड कूपर को भी भेज देती है उसके साथ हाइकिंग करने के लिए। एड स्कॉट को कहता है कि जंगल के अंदर बहुत सारे ट्रैप्स हैं जिससे उन्हें बचना होगा, पर तभी कूपर ऐसे ही एक ट्रैप होल में गिर जाता है एंड उसे बचाने की कोशिश में एड का पैर ट्रैप से लग जाता है एंड that's why उनके ऊपर नुकीले स्पाइक्स गिर जाते हैं, जिस वजह से एड एंड कूपर ये दोनों ही मर जाते हैं। अब स्कॉट अकेले ही जंगल में घूम रहा था एंड उसे कुछ समय बाद फाउंडेशन के लोग पकड़ लेते हैं। फाइनली उसकी मुलाकात होती है जेन के साथ, पर जेन उसके साथ आने के लिए मना कर देती है। वेनेवल ट्रेसपासिंग के लिए स्कॉट को डार्कनेस की सजा देता है, बट आधी रात में जेन सीक्रेटली स्कॉट को बचा लेती है। वो डारियस को भी उनके साथ आने के लिए कहती है, पर डारियस इसके लिए मना कर देता है। रूथी जेन और स्कॉट को भागते हुए देखती है, बट वो उनकी हेल्प करती है, शायद वो भी यहाँ पर नहीं रहना चाहती थी। Then Ruthie उन्हें ट्रायल रूम के अंदर एक सीक्रेट डार्क वे को दिखाती है जहाँ पर लोगों को अंधा करके रखा जाता था। अब यहाँ पर लोग मॉन्स्टर जैसे जी रहे थे, यहाँ से बाहर निकलने या मरने की आशा में। जेन को वहाँ लुइस भी मिलता है जिसे जेन मार के उसे उसके दर्द से आजाद कर देती है। नेक्स्ट सीन में उनके ऊपर एडिथ एंड हॉब्स भी हमला करते हैं, बट जेन उन दोनों को मार के आगे बढ़ जाती है। अब वो और स्कॉट हाइकल ट्रेल के पास आ जाते हैं जहाँ नेट और उसके दोस्त गन लेकर खड़े हुए थे। नेट स्कॉट से कहता है कि छह साल पहले उसका नेफ्यू भी इस जंगल में गायब हो गया था एंड उसने स्कॉट को इसीलिए मारा था ताकि वो यहाँ से चला जाए एंड उसके साथ भी वैसा ना हो। तभी फाउंडेशन के लोग उन पर हमला करने लगते हैं जिन्हें नेट मार देता है। नेट स्कॉट और जेन की जान बचाते हुए उन्हें टाउन में लेकर आता है। अब इस बात को कुछ महीने बीत चुके थे। एक दिन अचानक से वेनेवल जेन के घर में आता है एंड वो जेन के स्टेप मदर को झूठ बोलता है कि वो उनका नया पड़ोसी है एंड वो बिजनेस की वजह से यहाँ पर आया है। Then जेन भी जॉब से वापस घर आ जाती है तो वो वेनेवल को देखकर शॉक हो जाती है। प्रेजेंट में जेन प्रेग्नेंट थी, वो भी वेनेवल की वजह से। अब जेन अपने स्टेप मॉम एंड ब्रदर को दूसरे रूम में भेज देती है क्योंकि स्कॉट के बिजनेस को वही हैंडल कर रही थी। जेन वेनेवल के साथ एक डील करती है, अगर वेनेवल उसकी फैमिली को छोड़ देगा तो वो उसके साथ चली जाएगी। वेनेवल इसके लिए मान जाता है। Then वो तीनों ट्रक पे बैठकर अपने गांव की ओर जाने लगते हैं एंड इस ट्रक में कल्ट के और भी मेंबर्स थे। कुछ ही देर बाद जाने के बाद ट्रक की एक्सीडेंट हो जाती है। जेन वेनेवल एंड कल्ट के बाकी सारे लोगों को मार देती है। Then and में वो और रुथी एक साथ घर की तरफ आने लगती है एंड यहाँ ये मूवी एंड हो जाती है।